उतर परदेश के बदायों जिले में हैरान करने वाला मामला सामने आया है यहां 16 साल के किशोरी से छेड़ खानी करने वाले दो आरोपियों को पंचायत ने पैर छू कर माफी मांगने वह पीडित के भाई से जूते मारने के बाद छोड़ दिया जबकि पीडित के परिवार न में तहरीर दी थी लेकिन गाव वालों ने कारेवाही ना करने का दबाव बना कर मामले को पने स्तर पर निप्टा दिया इस घटना का वीडियो भी सामने आया है लेकिन पूरिस के अधिकारी कुछ भी बोलने को तयार नहीं है मामला ठाना दाता गंच कोतवाली शेतर के गा किशोरी के घरवालों ने दातागंज को तवाली जाकर अरोपय के खिलाफ तहरीर दी लेकिन गाउं के अन्य लोगों को जब इस बात की जानकारी हुई तो उन्होंने दोनों पक्षों को समझाना शुरू कर दिया फैसला कराने के लिए स्थाने निता भी गाउं में जूते मारेंगे इस पर पंचायत तयार हो गई शर्त के मुताबिक दोनों आरोपयों ने पीडित सभी महिलाओं पुरुशों के पैर चुए इसके बाद पीडित के भाई ने बीच सड़क पर दोनों को बढ़ा कर उनके सीर पर जूते मारे इस मामले का वीडियो वाइल होन आरोपर के वाजिए ज्रक्रोड मॉरी पुरूड आपके अरिज बनावोर जहां से माते तथी नहीं और यदो एटो एसथ ही नाए स्फर्बने पाने की लिए भेल ऑएकन की क्लिक कर हमारे चैनल को लाइप, शियर, अड्सट्राइब निय्क हें थान्यवाद